बच्चों, ये है हमारा Lecture 194 और हम कर रहे थे आपकी Science की एनसीईआरटी में से आपका chapter Light, Shadows and reflections. Chapter की एक्सप्लेनेशन हो चुकी है, अब हम करेंगे इसकी बैक एक्सरसाइज। इसकी बैक एक्सरसाइज है पेज नंबर 113 पे, उसके लिए आपको चाहिए होगी आपकी एनसीईआरटी की text book. So please open it. Exercise में question 1, rearrange the boxes given below to make a sentence that help us understand opaque objects. कह रहा है ओपेक ऑब्जेक्ट्स के लिए इन बॉक्सेस को रीअरेंज करो। रीअरेंज करना मतलब ये उल्टे पुल्टे दिए हुए हैं, इनको सीधा करके लिखो। सो, यहाँ देखो सबसे पहले है ओपेक, सो ये बॉक्स सबसे आगे आएगा, ठीक है। फिर सेकंड है यूईओ, फिर है 3 opaque objects, objects make shadows, 6 number shadow, ठीक है। So opaque objects make shadow, तो one two three four five, one two three four five six seven, opaque objects make shadows. So ये था क्वेश्चन 1। अब देखते हैं क्वेश्चन 2। तो बच्चों क्वेश्चन 2 है पीछे आपकी एनसीईआरटी में पेज 140 में, क्लासीफाई द ऑब्जेक्ट्स और materials given below as opaque, transparent, translucent. So इन तीनों में से या तो ओपेक होगा या तो ट्रांसपेरेंट होगा या तो ट्रांसलूसेंट होगा। सो ओपेक क्या होता है? जिससे लाइट पास नहीं होती। ट्रांसपेरेंट मतलब पार्शियल लाइट, ट्रांसपेरेंट मतलब लाइट पास होती है, और ट्रांसलूसेंट मतलब पार्शियली पास होती है। ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस मतलब क्या होता है? ल्यूमिनस मतलब जिनके पास अपनी लाइट होती है वो अपनी लाइट दे देते हैं, और नॉन, नॉन ल्यूमिनस मतलब उनके पास अपनी लाइट नहीं होती है, ठीक है। सो आपको ऑब्जेक्ट्स को क्लासीफाई करना है ओपेक, ट्रांसपेरेंट, ट्रांसलूसेंट, ल्यूमिनस और नॉन ल्यूमिनस में, ठीक है। सो एयर, सबसे पहले एयर को करेंगे। सो एयर होगा सबसे पहले क्वेश्चन 2, एयर, ठीक है। सो एयर क्या है? एयर है ट्रांसपेरेंट। देखो ऊपर, अ, बॉक्स बना देते हैं, opaque, transparent, translucent, luminous, नॉन ल्यूमिनस, ठीक है। Opaque, transparent, translucent, luminous, non luminous. So air क्या है? एयर है आपकी ट्रांसपेरेंट, ठीक है, लाइट पास होती है ऑब्वियसली ट्रांसपेरेंट, और नॉन ल्यूमिनस भी, उसकी खुद की लाइट नहीं होती। सेकेंड है आपकी एनसीईआरटी में वाटर। सो वाटर क्या होता है? वाटर भी ट्रांसपेरेंट होता है और वो भी नॉन ल्यूमिनस होता है। फिर पीस ऑफ रॉक, वो ओपेक होता है, उससे लाइट पास नहीं होती, ठीक है, ओपेक होता है और नॉन ल्यूमिनस, उसके पास भी खुद की लाइट नहीं होती है, ठीक है। सो इस तरह से सारे हमको लिख देने हैं, ऐसे जितने भी नाम है आपकी एनसीईआरटी में वो सारे ऐसे लिख के, ऐसे ये opaque, transparent, translucent, luminous, non luminous, ऐसे बॉक्स बना के सब हमको लिख देने हैं। सो आपको ये नोटबुक में लिखना है। सो बच्चों अभी हम देख लेते हैं ये सारा का सारा एक बारी, और आपको ये नोटबुक में लिखना है। सो, हमने air, water, piece of rock discuss कर लिया था। अब sheet of aluminium, sheet of aluminium opaque है, नॉन ल्यूमिनस है। मिरर, मिरर भी ओपेक होता है, लाइट पास नहीं हो सकती, नॉन ल्यूमिनस। वुडन बोर्ड मतलब उसका लकड़े का टुकड़ा ओपेक है और वो है नॉन ल्यूमिनस। फिर शीट ऑफ पॉलीथीन, वो पॉलीथीन बैग ट्रांसलूसेंट है, थोड़ी सी लाइट पास होती है, नॉन ल्यूमिनस है। सीडी, सो सीडी है ओपेक, ऑब्वियसली उससे लाइट पास नहीं होती है और, और ना उसके पास लाइट होती है ना नहीं होती, ऐसा कुछ होता ही नहीं है, ठीक है। स्मोक, स्मोक ट्रांसलूसेंट है, मतलब उससे लाइट पास होती है, सॉरी पार्शियली पास होती है स्मोक से, ठीक है, और ल्यूमिनस, नॉन ल्यूमिनस है। फिर, अ, sheet of plain glass, uh, glass, ठीक है, सो ग्लास ट्रांसपेरेंट है, लाइट पास होती है और नॉन ल्यूमिनस है, अपनी लाइट नहीं होती। फॉग मतलब धुआँ, सो धुएँ, धुआँ भी ट्रांसलूसेंट है, लाइट पार्शियली पास होती है और नॉन ल्यूमिनस है। Piece of red hot iron, लोहा, सो लोहा ओपेक है और ल्यूमिनस है, उसके पास खुद की लाइट कभी होती है कभी नहीं भी होती है, नॉन ल्यूमिनस ल्यूमिनस दोनों है। अम्ब्रेला, अम्ब्रेला ओपेक है, उससे लाइट पास नहीं होती और वो नॉन ल्यूमिनस है। नॉन ल्यूमिनस का मतलब उससे लाइट, उसके पास खुद की लाइट नहीं होती। लाइटेड फ्लोरोसेंट ट्यूब, ठीक है, मतलब ट्यूब लाइट, ट्यूब लाइट है ओपेक, ट्यूब लाइट की बात कर रहा है वो, मतलब लाइट की नहीं ट्यूब की बात कर रहा है। सो ओपेक है, उससे लाइट पास नहीं होती और उसके पास खुद की लाइट होती है। वॉल, दीवार, सो दीवार भी ओपेक है और नॉन ल्यूमिनस है। शीट ऑफ कार्बन पेपर, वो ओपेक है और वो नॉन ल्यूमिनस है। Flame of gas burner, so gas burner से लाइट पास नहीं होती और उसके पास खुद की लाइट होती है। शीट ऑफ कार्डबोर्ड, कार्डबोर्ड के पास खुद की ला, लाइट पास नहीं होती, मतलब ओपेक है और वो क्या है, कार्डबोर्ड नॉन ल्यूमिनस है, मतलब उसके पास खुद की लाइट नहीं होती। लाइटेड टॉर्च, जली हुई टॉर्च, वो ओपेक है, उससे लाइट पास नहीं होगी और टॉर्च के पास खुद की लाइट होती है। शीट ऑफ सेलोफेन, सेलोफेन एक पेपर होता है, वो ट्रांसपेरेंट है, ऐसे उसकी तरह होता है, कार्बन पेपर की तरह होता है, उससे लाइट पास होती है और वो होता है नॉन ल्यूमिनस, उसके पास खुद की लाइट नहीं होती। फिर एक वायर मैश है, वायर की जाली है, ठीक है, सो वो तो कुछ है ही नहीं, मतलब ओपेक ट्रांसपेरेंट ट्रांसलूसेंट कुछ समझ ही नहीं है उसमें, ठीक है, सो उसके लिए कुछ है ही नहीं। ओ वायर मैश, एक सेकेंड, वायर मैश के लिए नॉन ल्यूमिनस है, उसके पास खुद की लाइट नहीं होती। केरोसिन स्टोव ओपेक होता है, उससे लाइट नहीं पास होती, ल्यूमिनस होता है, उसके पास खुद की लाइट होती है। सन है, ओपेक होता है, उससे लाइट पास नहीं होती, ल्यूमिनस है, उसके पास खुद की लाइट होती है। फायर फ्लाई, फायर फ्लाई क्या है, वो एक जुगनू बोलते हैं ना, इंसेक्ट है, ओपेक होता है और उसके पास खुद की लाइट होती है। सो फायर फ्लाई के बाद क्या आएगा, मून। सो मून क्या है, मून ओपेक है, ऑब्वियसली उससे लाइट पास नहीं होती। अब आप ऐसे मत सोचना उसके पास लाइट है तो वो कुछ और होगा, नहीं है तो ओपेक ना, एक पूरी ऑब्जेक्ट है ना। सो मून है ओपेक और वो है नॉन ल्यूमिनस। मून के पास भी खुद की लाइट नहीं होती है, मून सन से लेता है लाइट, ठीक है। सो ये हुआ हमारा क्वेश्चन टू। क्वेश्चन थ्री एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, करते हैं वो।
क्वेश्चन थ्री है Can you think of creating a shape that would give a circular shadow if held in one way and rectangular shadow if held in another way? कह रहा है कोई शेप बनाने का सोच सकते हो जो एक सर्कुलर शेडो बनाएगी एक तरीके से और रेक्टेंगुलर शेडो बनाएगी दूसरे तरीके से। मतलब एक ही ऑब्जेक्ट दो शेडोज, दो परछाइयाँ बनाएगा, एक सर्कुलर शेडो और एक रेक्टेंगुलर शेडो। तो कौन सा ऑब्जेक्ट ऐसा हो सकता है? सिलेंडर है, डिस्क है। सो ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं ये अगर आप एक तरह से रखो तो सर्कुलर शेडो बनाते हैं और दूसरी तरफ से रखो तो रेक्टेंगुलर शेडो बनाते हैं। सो कह रहा है कैन यू थिंक, तो यस हम सोच सकते हैं। So can you think creating a shape that would give a circular shadow, मतलब सर्कल शेडो भी देगा, उसका परछाया सर्कल भी होगा, उसका परछाया रेक्टेंगल भी होगा, खाली पकड़ना ऐसे पड़ेगा, ठीक है। सो यस, आंसर क्या है? यस। फिर आ, इसको कैसे करेंगे? सो, ये दो ऐसे दो तरह से, जैसे ये सिलेंडर है, देखो ये सिलेंडर पड़ा है, ये सिलेंडर है, तो सिलेंडर को ऐसे, सिलेंडर क्या होता है, देखो इसे सिलेंडर कहते हैं, ये सिलेंडर शेप है। सो, अगर इस सिलेंडर को ऐसे आप रखते हो इस तरह से स्लीपिंग पोजीशन में या हॉरिजॉन्टल जो भी बोलो, अगर ऐसे रखते हो, ये है सोर्स ऑफ लाइट, यहाँ से लाइट गिर रही है इस पे, ये लाइट गिरी तो लाइट गिरी तो ये क्या दिखेगा, इसका शेडो सर्कल ही दिखेगा, ये इसका शेडो है। ये लाइट है, लाइट किस पे गिरी, सिलेंडर पे गिरी, और आपको शेडो कैसे दिखेगा, सर्कल पे। पर अगर आपने इसी सिलेंडर को, इसी सिलेंडर को आपने सीधा रखा, ये देखो आपने टेढ़ा रखा, अगर इसी सिलेंडर को आपने सीधा रखा तो लाइट के, लाइट गिरी, फिर इस पे लाइट गिरी, तो आपको शेडो कैसे दिखेगी, ऐसे स्टैंडिंग, ठीक है। तो आंसर यस है कि हाँ हम देख सकते हैं। और एग्जाम्पल है सिलेंडर, क्या, फॉर एग्जाम्पल सिलेंडर। ये फिगर आपको बनानी है इसको समझाने के लिए, ठीक है, दोनों फिगर्स बनानी है, ठीक है। इसके आंसर में यस लिख के दोनों फिगर्स, एग्जाम्पल सिलेंडर, फिर दोनों फिगर्स बनानी है, ठीक है। सोर्स ऑफ लाइट है, सिलेंडर है, शेडो ऐसे बनेगी। सोर्स ऑफ लाइट है, सिलेंडर है, शेडो ऐसे बनेगी, ठीक है। So getting circular shadow with the cylinder, getting rectangular shadow. यहाँ आपको सर्कल वाली शेडो मिलेगी, यहाँ आपको रेक्टेंगल वाली शेडो मिलेगी।